हलो गाईज, वेलकम बैक टू आर्ट चैनल ओन जापान दोस्तों, आज का जो इंफरमेशन है, वो थोड़ा सा डिफरेंट है डिफरेंट इसके लिए है कि मैं आज आपको बताने वाला हूँ रिफ्यूजी विजा के बारे में जिनका भी स्टेटस रिफ्यूजी विजा का जापान में है उनके लिए वीडियो बहुत यूजफूल होगा तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और बातों को समझेगा कि अब जो है जापान में जिनके पास रिफ्यूजी विजा है वो refuse visa अब हो चाहे तो work visa के साथ convert कर सकता है देखिए इसके लिए कोई officially announcement था नहीं लेकिन चुकि मेरे जो group of lawyer हैं उन्होंने से एक जो lawyer है हमारे उन्होंने जो ये कर दिखाया है तो उनकी वज़े से दो लोगों का जो है approval आ गया मतलब जो refuse visa पे था वो refuse visa वालेगा अब normal visa हो गया यानि कि उसको business visa बना दिया गया तो ये आपका भी हो सकता है मैं आपको उनका number देदूँगा और उनका email address देदूँगा तो आप उनसे direct contact कर सकते हो direct मिल सकते हो that is chargeable जो उनके charge होंगे वो आपको देना पड़ेगा तो आप जो है बेहिचक उनसे जाके मिल सकते हो बाते कर सकते हो सब कुछ समझ सकते हो कि आपको क्या-क्या document के ज़रुत पड़ेगी refuse visa basically आपको तो पता ही होगा कि सादार्थी visa होता है उस पे क्या होता है कि जापान में आपको छूट नहीं होती है काम तो आप कर सकते हो लेकिन उसका भी एक stay होता है like seven years, five years, ऐसा कुछ stay होता है उसके बाद आपको यहां से exit करना होता है लेकिन जब आप business में आ जाते हो या फिर आपका work permit में आ जाता है तो finally आप जापान में normally जो work permit वाले लोग रहते हैं अचा सबसे अची बात यह है कि जिन भाई का यह approval आया है उनका criminal record भी था उसके बाबजूद भी जो है उनका अपरूब हो गया तो बहुत अची बात है मतलब ऐसा माँ सोचना कि आपका भी कुछ criminal record हो और उसके बाबजूद भी आपको approval मिल जा ऐसा कोई जरूरी नहीं है हो सकता है कि उसका criminal record जो हो कुछ खास ना हो तो खेर यह internal problem है वो vary करता है कि आपका जो lawyer है कितना strong है कैसे कैसे क्या क्या मतलब वो documentation करता है और कैसे कैसे जो feel करता है कैसे कैसे apply करता हो सकता उसके कुछ contact हो तो खेर यह अलग बात है तो मुद्दे पे आते हैं हम लोग आप लोग जो है अगर आपको lawyer का number चाहिए प्रस्नली अगर आप refuse विजा पे है तो आप मुझे अपना status बेजो मैं आपको उनका email address और उनका जो number है office का मैं उनका दे दूँगा कुछ नया information लेके तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा और हाँ मेरे चैनल को subscribe जिरूट कीजेगा like जिरूट कीजेगा और अपने दोस्तों के साथ share जिरूट कीजेगा